करता हूँ मेरे चैनल पे और आज की इस वीडियो में Rhea Chakraborty की बिग बॉस में एंट्री होगी या नहीं होगी, इस पे हम बात करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो जब भी हम इनकी कुंडली की अगर हम बात करें तो अगर आप ये बात देखेंगे कि इनकी कुंडली में अभी जो दशा चल रही है वो चल रही है डबल बुध राहु। इस दशा में क्या होता है दोस्तों, मेंटल थोड़ा कष्ट होता है, लेकिन साथ ही में यहाँ पे डबल बुध की वजह से इनको अवार्ड भी मिलना, कोई टाइटल मिलना। हाल ही में इन्हें जो टाइटल मिला है मोस्ट डिज़ायरेबल वुमेन का, तो वो इसी दशा का फल है। आगे अगर हम बात देखें तो ये काम का प्रेशर डालेगा और एक चीज़ और करेगा, यहाँ पे डबल बुध के कारण यहाँ पे इनको बेनिफिट मिलेगा। और एक चीज़ का और इनको सबसे बेनिफिट चीज़ मिलेगी कि जो भी इनकी बदनामी हुई थी डबल बुध मंगल में, वो राहु जब आया है तो वो उस बदनामी को मिटाएगा और इनका फेम बढ़ाएगा। जैसा कि मैंने पहले ही अपनी वीडियो में बोला था कि ये डबल बुध की दशा Rhea Chakraborty के लिए बहुत अच्छी जाने वाली है। काम धंधे में उत्तम रहेगा, दोस्तों में उत्तम रहेगा और ख़ासकर व्यापार क्षेत्र में बहुत अच्छा उन्नति पाएंगी ये। आगे की बात करूं तो इन शॉर्ट मैं यही बोलूँगा, आगे बहुत अच्छा स्कोप है इनका। आगे इनके ऊपर हम कह सकते हैं फिल्म के ऑफ़र आना, वेब सीरीज़ में आना, यूट्यूब के सॉन्ग्स में आना बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। और अगर हम बात करें पब्लिक सपोर्ट की तो आगे बहुत अच्छा पब्लिक सपोर्ट मिलने वाला है, बहुत अच्छा फेम इन्हें मिलने वाला है। तो होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए हमारे यूट्यूब चैनल को और अपना प्यार देते रहिए दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप सब घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और ऐसे ही अपना हमारे चैनल को प्यार दिखाते रहिए। तब तक के लिए बाय बाय।